हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ matar pulao की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने ले लिया है आधा किलो बासमती राइस। इसको मैंने पंद्रह मिनट पहले भिगा के रख दिया था और मैं यहाँ पर ले ली हूँ तीन सौ ग्राम हरे मटर। और मैं ये ले ली हूँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। और मैं ले ली हूँ चार से पाँच हरी मिर्च, इसको भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। और ये मैंने ले लिया है दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट बड़े वाले चम्मच से। और ये मैं ले ली हूँ कुछ मसाले, दो बड़े साइज़ के प्याज, इसको मैंने रफली कट कर लिया है। और आधे चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच बड़े वाले चम्मच से ज़ीरा। इसको हम मिक्सी जार में पीस लेंगे। और ये मैंने लिया है कुछ बघारने के लिए मसाले, पाँच छोटे साइज़ के तेज़पत्ता और थोड़े से काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची, चार से पाँच लौंग, थोड़े से दालचीनी और थोड़े से स्टार फूल। ये मसाले हमारे बघार में जाएंगे। तो यहाँ पर मैं ले ली हूँ एक मिक्सी जार। मिक्सी जार में हम ये सब मसाले डाल देंगे, प्याज, काली मिर्च, सौंफ, ज़ीरा। तो मैंने सब मसालों को जार में डाल दिया है। अब हम इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। तो इस तरह से हमने मसाले पीस लिए हैं। अब हम चलते हैं अपने गैस पर। तो मैंने गैस को ऑन कर लिया है। गैस पर मैंने पतीली चढ़ा दी है। अब हम पतीली में डाल देते हैं ऑयल। ऑयल हमारा इसमें जाएगा छः चम्मच के लगभग। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम ये बघार वाले मसा खड़े मसाले डाल देते हैं। अब इन मसालों को हम थोड़ा सा चटकने देते हैं। तो अब हमारे मसाले चटक चुके हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैंने लहसुन अदरक को डाल दिया है। अब हम ये डाल देते हैं मसाले जो मैंने पीस कर रखा था, वो वाले मसाले हम डाल देते हैं। अब इन मसालों को हम भून लेते हैं दो से तीन मिनट तक। तो मसाला हमारा भून चुका है, हमारे मसाले में से खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें डाल देते हैं ये मटर, इसको भी हम थोड़ा सा चला लेते हैं और साथ साथ ही हम डाल देते हैं डाल देते हैं टमाटर और हरी मिर्ची।
और मैं ये डाल देती हूँ गरम मसाले। ये बड़े वाले चम्मच से एक चम्मच है। अभी इन सबको हम चला लेते हैं। और मैंने अभी तक नमक नहीं ऐड किया था। अब हम इसमें डाल देते हैं दो चम्मच नमक। तो मैंने दो चम्मच नमक ऐड कर दिया है। अब इसको हम एक दो मिनट और भूनेंगे। तो भूनते हुए हमारा एक दो मिनट हो चुका है। अब हम ऐड कर देते हैं चावल। तो मैंने चावलों को ऐड कर दिया है। अब इसको भी हम कर लेते हैं मिक्स। तो मैंने चावलों को मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं पानी। पानी हमने तीन गिलास लिया है। अब हम इस स्टेज पर अपना नमक भी चेक कर लेंगे। तो नमक हमारा थोड़ा सा कम था, हम इसमें एक चम्मच और नमक डाल देते हैं। तो मैंने एक चम्मच नमक और ऐड किया है। तो अब नमक हमारा बराबर हो चुका है। अब इसको हम ढक देते हैं पकने के लिए। मैंने गैस के फ्लेम को मीडियम रखा है। अब तो मैं matar pulao को चेक कर लेती हूँ। तो हमारे पानी भी सूख गए हैं। अब हम इसको चला लेते हैं थोड़ा सा इसे। और मैं अपने गैस के फ्लेम को एकदम स्लो कर देती हूँ। तो मैंने गैस के फ्लेम को एकदम स्लो कर दिया है और मैं ऊपर से थोड़े से पुदीने की पत्ती और धनिया की पत्ती डाल देती हूँ। इससे हमारे matar pulao में फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो मैंने थोड़े से धनिया की पत्ती और पुदीने डाल दिए हैं matar pulao में। अब हम ढक देते हैं और हम अपने गैस के फ्लेम को एकदम स्लो कर देते हैं और हम ये matar pulao को दम पर छोड़ देते हैं। हम चावलों को ऊपर नीचे कर देते हैं ताकि हमारे चावल अच्छी तरह से पक जाएं। और फिर हम ढक देते हैं इसको। जब मैंने धनिया और पुदीना ऐड किया था तो उस वक्त हमको घी डालना चाहिए, तो मैं भूल गई थी, इसलिए हम अभी डाल देते हैं, ढक देते हैं। तो अब हमारे matar pulao पक चुके हैं। अब हम अपने गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और मैं matar pulao को प्लेट में डिश आउट कर लेती हूँ।
ये ये हमारे matar pulao बहुत खिले खिले बने हैं। तो मैंने matar pulao को डिश आउट कर लिया है। ये हमारे matar pulao बहुत टेस्टी बने हैं। एक बार इसको हमारे तरीके से ज़रूर ट्राई करें, बहुत बहुत पसंद आएंगे आप सबको। तो ये हमारे matar pulao की रेसिपी कैसी लगी, पसंद आए तो लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।